Hello everyone, welcome back to the channel. आज के वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ के बायोलॉजी के चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर फाइव तक के चैप्टर के पूरे क्वेश्चंस मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करने वाला हूं। चाहे आपका क्वार्टरली एग्जाम हो, चाहे आपका हाफ ईयरली एग्जाम हो, या फिर आपका फाइनल एग्जाम हो, ठीक है। इन इन एग्जाम्स में इन चैप्टर से अगर चैप्टर वन और चैप्टर फाइव से जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जितने भी मैं क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूँ, इन्हीं क्वेश्चन से पूछेगा, ठीक है। इनसे क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। तो कहा जाए तो पिछले जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर रहे होंगे सभी का एनालिसिस करके मैंने ये क्वेश्चन आपके लिए तैयार किए हैं, जिसमें आपके वन से लेकर के फाइव तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। इन क्वेश्चन को आप पढ़ सकते हैं जो कि आपके क्वार्टरली एग्जाम में आ सकते हैं और हाफ ईयरली और फाइनल एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को और देख लेते हैं कितने कितने क्वेश्चन किन किन चैप्टर से इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सभी क्वेश्चन तो पढ़ नहीं सकते हैं, तो कौन कौन से क्वेश्चन आपको पढ़ने चाहिए, सारी डिटेल से आज के वीडियो में बात करेंगे। चैनल पे भी नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। फिजिक्स का हमने डाल दिया है पहले ही, इसके पहले ही, तो जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके देख ले। बायोलॉजी का ये रहा, केमिस्ट्री का भी इसके बाद डाल देंगे, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक पे चेकआउट करें। टेलीग्राम और इंस्टाग्राम पे आपको जुड़ जाना, तो आपको अपडेट्स वगैरह मिलती रहेगी, ठीक है। आ, आगे आने वाले exam half yearly, quarterly, main exam सभी में तैयारी करवाएंगे फाइनल ईयर में, ठीक है। देखिए सबसे पहले चैप्टर वन से आपको क्वेश्चन कौन कौन से, जनन की अच्छी विधि कौन सी है और क्यों, ठीक है। जनन की अच्छी विधि कौन सी है और क्यों, ये ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है अलैंगिक जनन द्वारा उत्पन्न हुई संतति को क्लोन क्यों कहते हैं, ये वेरी मोस्ट है, ये आपके फाइनल एग्जाम में भी आ सकता है। स्टार वाला मैं स्टार लगाता जाऊंगा जिनको आपको याद ही कर लेना, एकदम फाइनल से फाइनल में आपके आएगा। और ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लैंगिक प्रजनन और अलैंगिक प्रजनन में अंतर, ठीक है, ये डिफरेंस आपसे पूछेगा। फिर फोर्थ नंबर है युग्मक जनन और भ्रूणो भ्रूणोद्भव में विभेद स्थापित कीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। जितने भी क्वेश्चन मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अंड प्रजक और सजीव प्रजक में अंतर लिखिए, ठीक है। अंड प्रजक और सजीव प्रजक में अंतर, ये डिफरेंसेस वगैरह बहुत पूछता है, तो आपके अथवा में ये क्वेश्चन पूछ लेगा, तो आपको इन क्वेश्चंस को आपको पढ़ लेना, ठीक है। आपसे आपके एग्जाम में आएगा। बाह्य निषेचन एवं आंतरिक निषेचन में अंतर, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कायिक जनन का महत्व लिखिए, ठीक है, कायिक जनन का महत्व बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद आप देखिए रोपण, कलम बांधना क्या है, रोपण आपको बताना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए। विखंडन तथा मुकुलन में अंतर लिखिए, ये भी स्टार वाला क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए प्रोवाइड किया, एक से लेकर फाइव तक के क्वेश्चन के। मुकुलन तथा पुनरुत्थान पुनरुद्भवन की परिभाषा लिखिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। इसके बाद यद्यपि आलू का कंद कंद है सॉरी यद्यपि आलू का कंद एक विभूगत भाग है, लेकिन फिर भी इसे तना कहते हैं क्यों, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए।
सूक्ष्म प्रवर्धन को समझाइए, ये भी क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है। अलैंगिक जनन द्वारा बनी संतति लैंगिक जनन द्वारा बनी संतति से किस प्रकार भिन्न है, ये आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो ये चैप्टर वन से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहे। चैप्टर टू से कौन कौन से क्वेश्चन है, ये मैंने खुद प्रीवियस ईयर के जितने भी बच्चे रहे हैं, मतलब जिन्होंने अच्छे अंक से पास किए उनके उनके द्वारा तैयार किए और टीचर्स के एनालिसिस के बाद इसे इन क्वेश्चंस को आपके लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। चैप्टर वन से चैप्टर टू से देखिए, पहला क्वेश्चन, पुष्प के आवश्यक अंगों के नाम लिखिए। परागकण किसे कहते हैं तथा स्वपरा स्व और पर परागण में अंतर, ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार वाला, ठीक है। द्विनिषेचन क्या है तथा त्रि त्रिसंलयन क्या है, यह कहाँ तथा कैसे संपन्न होता है, इन क्वेश्चंस को आपको पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक पुष्प के अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र बहुत ही मोस्ट है। एक पुष्प के अनुदैर्ध्य काट का नामांकित चित्र आपसे पूछ लेगा, इनको इस क्वेश्चन को आपको पढ़ लेना है। पांचवा देखिए, स्वपरागण तथा परपरागण में अंतर लिखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इन क्वेश्चंस को आपको जरूर पढ़ लें ताकि आपके क्वार्टरली, हाफ ईयरली और फाइनल एग्जाम तक में फंसने के चांसेस हैं। क्लियर हो रहा है। फिर लघु बीजाणु धानी तथा गुरु बीजाणु धानी में अंतर लिखना है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको पढ़ लेना। इसके बाद आप देखिए, बीजांड की संरचना बनाइए। सेब की आभासी फल क्यों कहते हैं, सेब को आभासी फल क्यों कहते हैं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। असंग जनन क्या है, असंग जनन क्या है, बीज पात्रधार तथा बीज पत्रों पर में अंतर लिखिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बीजांड से बीज बनने में होने वाले परिवर्तन, ये बताना है आपको। परागकण का नामांकित चित्र वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार वाला, ठीक है, परागकण का नामांकित चित्र ये बनाना है आपको। चैप्टर थर्ड से देखिए, वृषण तथा अंडाशय के प्रमुख कार्यों का वर्णन, ये वेरी मोस्ट है, ठीक है। वृषण तथा अंडाशय में प्र, प्रमुख कार्यों का वर्णन। पुरुषों में वृषण उदर गुहा के द्वारा बाहर क्यों पाए जाते हैं, ये क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है। रजोधर्म क्या है, ये वेरी मोस्ट है। रजोनिवृत्ति किसे कहते हैं, रजोधर्म किसे कहते हैं, ठीक है। शुक्राणुजनन तथा अंडाणुजनन में चार चार अंतर, ये ये इंपॉर्टेंट डिफरेंस है आपका। मानव अंडाणु के संरचना को चित्र सहित समझाइए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैसे भी बायोलॉजी में वैसे भी चित्र वगैरह ज़्यादा आते हैं, ठीक है। मैं आपके फाइनल ईयर के लिए भी हेल्प करूंगा, don't worry, आगे आने वाले एग्जाम्स पे और आगे के जो भी चैप्टर्स हैं उनके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करूंगा। ये पूरा का पूरा नए सिलेबस पर आधारित है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसके बाद देखिए, प्रसव क्या है, इसको प्रेरित करने वाले हार्मोन, प्रसव क्या है, इसको प्रेरित करने वाले हार्मोन्स इंपॉर्टेंट है। अपरा किसे कहते हैं, वेरी मोस्ट है, ठीक है। कोलेस्ट्रम क्या है, ये क्वेश्चन आपको पढ़ लेना, ठीक है। इसके बाद निषेचन किसे कहते हैं तथा यह कहाँ होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट है। मादा तथा नर जनन तंत्र के नाम तथा चित्र बनाइए, ठीक है। तो इस चैप्टर थर्ड से इन चैप्टर इन क्वेश्चंस को आपको पढ़ लेना है, ठीक है। सभी चैप्टर्स का अलग अलग क्वेश्चन आपके लिए प्रोवाइड किया है, तो फटाफट आपको टिक लगा लेना है।
चैप्टर फोर से देखिए जनन स्वास्थ्य का महत्व, जनन स्वास्थ्य का महत्व देखिए। फिर एग्नियोसेंटेसिस क्या है ये चीज़। इसके बाद क्या विद्यालयों में यौन शिक्षा आवश्यक है, ये आपको बताना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट लग रहा है ये क्वेश्चन वैसे भी। फिर वैसेक्टमी और ट्यूब ट्यूबेक्टोमी क्या है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट ये इंपॉर्टेंट है आपके तीन नंबर वाले, दो नंबर वाले क्वेश्चन पूछेगा। इसके बाद जी I F T का पूरा नाम, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये आपको दो नंबर वाले क्वेश्चन पूछ लेगा। लैंगिक संपर्क से होने वाले रोग, ठीक है, ये आपको पूछ लेना, दो नंबर का पूछेगा। एच I we तथा एड्स का पूरा नाम दो नंबर का पूछेगा, ठीक है। मानव जनसंख्या वृद्धि के सामाजिक कारण लिखिए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। क्या गर्भन गर्भ निरोधक का प्रयोग न्यायोचित है क्यों, न्यायोचित है क्यों, ठीक है, ये भी बताना है, इंपॉर्टेंट है। परख नली शिशु C T S C test tube test tube baby किसे कहते हैं, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो से तीन नंबर का आपको क्वेश्चन पूछेगा, फाइनल एग्जाम में भी पूछेगा। जनन ग्रंथि को हटाना गर्भ निरोधकों का विकल्प नहीं माना जा सकता क्यों, ये भी क्वेश्चन आपको पढ़ लेना। आप देख लेते हैं ये आपका चैप्टर फोर से और कुछ बचे हैं। कृत्रिम वीर्य सेचन क्या है, यौन संचारित रोगों से बचाव लिखिए, जनसंख्या विस्फोट के कौन कौन से कारण हैं, very very most important question है सभी। जे I F T का पूरा नाम तथा संक्षिप्त में वर्णन करिए। परिवार नियोजन क्या है, ठीक है, ये सभी चैप्टर्स आपको पढ़ लेना है। चैप्टर फाइव से देखिए अनुवांशिकी किसे कहते हैं, अनुवांशिकी किसे कहते हैं ये आपको बताना है। अनुवांशिकी का जनन किसे माना जाता है। मेंडल के प्रभाविता नियम को लिखिए, मेंडल के प्रभाविता नियम को बताना, वेरी मोस्ट है क्वेश्चन। चैप्टर फाइव से क्वेश्चन ये पूछेगा आपसे। हमारे समाज में लड़के पैदा न करने का दोष स्त्री पर लगाया जाता है क्यों, आप इससे क्या इससे सहमत है या नहीं, ये आपको बताना है, इंपॉर्टेंट है। फिर संस संलग्नता किसे कहते हैं, ये एक क्वेश्चन आपको पढ़ लेना है। फिर इसके बाद मेंडल के पृथक्करण नियमों को समझाइए। मेंडल वाला चैप्टर तो वैसे भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो क्वेश्चन पढ़ लेना। बहुजीनी वंशागति को समझाइए, ठीक है। अपूर्ण प्रभाविता क्या है, अपूर्ण प्रभाविता बताना है। डाउन सिंड्रोम किसे कहते हैं, और फिनाइली फिनाई फिनाइलकीटोन्यूरिया को प्रभावित परिभाषित करिए, ठीक है। इनके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के लिए मैं आपको क्वेश्चन प्रोवाइड कर दूंगा। साथ ही साथ एक और सीरीज है जिसमें कि आपके एक से दो नंबर वाले क्वेश्चन आपके आएंगे, सॉरी दो से तीन नंबर वाले क्वेश्चन की अलग से सीरीज बनी जिसमें थर्टी क्वेश्चन आपके लिए, तो अगर वो भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, उसका भी वीडियो डाल दूंगा मैं आपको, ठीक है। ये पार्ट वन है हालांकि, जिसमें बड़े वाले क्वेश्चन है आपके। इसके बाद जीन विनियम किसे कहते हैं, गुणसूत्रों के कार्यों के लिखिए, ठीक है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि आपको आपके एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर लेना, चाहे वो क्वार्टरली एग्जाम हो, चाहे वो हाफ ईयरली एग्जाम हो, या चाहे प्री बोर्ड या फिर फाइनल एग्जाम, सब में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट। इनको कहने का मतलब इन चैप्टर्स इन क्वेश्चन को पढ़ लोगे तो आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। फिजिक्स का मैंने वीडियो डाल दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। इंग्लिश का भी वीडियो डाल दिया, जाके देख सकते हो आप। केमिस्ट्री का भी वीडियो बहुत जल्द मतलब इसके बाद डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक डाल दूंगा, या फिर आप चैनल चेकआउट कर लें। आप टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और सभी जगह जो है तो जुड़ जाएं ताकि जो भी वीडियोस मैं डालूँ अपडेट्स वगैरह मिलती रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने क्लासमेट्स ग्रुप्स में वीडियोस वीडियो को शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।